बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री की एक भक्त शिवरंजनी सुर्खियों में है। एमबीबीएस की स्टूडेंट शिवरंजनी मध्य प्रदेश के छतरपुर पहुंच चुकी है। शिवरंजनी ने मीडिया के सामने आकर कई सवालों के जवाब दिए। छात्रा से जब पूछा गया कि बाबा बागेश्वर ने आपको बिटिया बोला, तो इसके जवाब में शिवरंजनी ने क्या कहा, देखते रिपोर्ट अंदर की बात।
बाबा बागेश्वर धाम आने वाले भक्तों में एक भक्त चर्चा में है। ये भक्त है मध्य प्रदेश के सिवनी जिले की एमबीबीएस छात्रा शिवरंजनी तिवारी। ये छात्रा गंगोत्री से बागेश्वर धाम के लिए यात्रा पर निकली है। शिवरंजनी तिवारी की बागेश्वर धाम में आस्था है। शिवरंजनी तिवारी ने 14 जून को छतरपुर में प्रवेश किया। इसके बाद रात करीब 8 बजे अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई। बाद में शिवरंजनी ने मीडिया से बात की। जब तक बाबा बागेश्वर का एकांतवास खत्म नहीं होता, उनके फिर से दरबार लगाने का इंतजार करेगी। इस सवाल के जवाब में शिवरंजनी ने कहा कि अब जब धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर धाम में नहीं है तो मैं बाहर रुककर क्या करूंगी? जब वह आएंगे तभी तो दरबार लगेगा। अभी फिलहाल जल चढ़ाकर घर चली जाऊंगी। जब शिवरंजनी से पूछा गया कि बाबा बागेश्वर ने आपको बिटिया बोला है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी? शिवरंजनी ने कहा कि मैंने कभी नहीं सुना कि धीरेन्द्र शास्त्री ने मुझे बिटिया कहकर बुलाया हो। मैं तो उन्हें प्राणनाथ मानती हूँ, मतलब अपना भगवान। बागेश्वर के साथ शादी रचाने की सुर्खियों में रहने वाली शिवरंजनी ने कहा कि अभी नहीं तो फिर कभी होंगे। मैं लगातार बागेश्वर धाम में नहीं रहूंगी। जल अर्पित करने के बाद घर चली जाऊंगी। ब्यूरो।